गुजरात राजेस्तान के सरहत पर जलियावाला बाग में हुवी हत्याकान से भी बीबत सत्याकान मांगर नामक पहाडी पर आज़ी 105 साल पहले 179 पर 1913 में हुआ था इस हत्याकान में 1507 जितने आदिवासी भी लोक अंगरे जोने मार डाले थी यहां हत्याकान जलियावाला बाग से बहुत बड़ा होने के बावजुद इतिहास में उसकी नोट जितनी करनी चाहिए उतनी की नहीं गई आग भी देश के कहीं लोग इस हत्याकान के बारे में नहीं जाते हैं तो चलिए इस परबर हत्याकान के बारे में कुछ जाने का प्रेथ न करते हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं उन्हें कुछ पाड़ हुए स्वागत करता हूँ आपका प्रिमिटिव वर्ल्ड पर जलेवाला हत्याकांट 13 एप्रिल 1919 में हुआ था जिसमें जलियावाले बाग में दी गई हुई सुची के मुताबिक 388 लोगों की यत्या हुई थी लेकिन उससे भी ज्यादा बरबर हत्याकांट उजरात राजस्तान सरहत पर हुआ था लेकिन उसकी उतनी टिकपड़ी नहीं ली गई जितनी जलियावाला बाग की ली गई है अर्वली परवत कि स्रुंखला की यहां मानगड पहाडी 17 नामबर 1913 में अंगरजों के जुल्म सितम के खिलाब गोविंद गुरू के नित्रुत्वों में हुए ससक्तर करांती में 1507 जितने देशभक्त आदिवासी सहीद हुए थे गोविंद गुरू का जन्म 20 दिसंबर 1858 में राजस्तान के डुंगरपूर जिल के वेदसा गाउं के एक मंजारे परिवार में हुआ था बांसवाड़ा, डुंगरपूर और पंचमहाल के स्थानी लोगों से प्राप्त माहिति कनुसार गोविंद गुरू के नित्रुत्वों में बिल समुदाई ने अंग्रिजों की दमनकारी नितियों का विरोध किया था और बांसवाड़ा, संत्रामपूर, डुंगरपूर और कुसलगड के रिया से तो द्वारा कराई जबरन मजदूर के खिलाब भी आवाज उठाई थी उस नर्ज सहार में मारे गए लोगों के वनसद आज भी उस दिन को याद करके बताते हैं कि जब अंग्रेज उन्हें समझा ना सके और बीलों ने पहाड़ी खाली करने से इंकार कर दिया तब अंदादूंद फाइरिंग करके इस हत्याकान को अंजाम दिया गया यहां हत्याकान का नेतरुत्वा अंग्रेज अपसर मेजर एस बेली और केप्टन इस टाइली ने किया था यहां हत्याकान के लिए अंग्रेजों के फोज ने खचरों पे तोप जैसी बड़ी-बड़ी मंदू के बाद रगी थी और खचरों को गोल-गोल दोडाते थे जिससे जादा से जादा लोगों को मारा जाए कई लोग गोली लगने से तो कई लोग बतने के लिए भागते वक्त पहाड़ी से फिचल कर मारे गे थे यहां हत्याकान का बीलो पर इतना गहरा असर हुआ कि आजादी के कई सालों तक भी वहाण लोग पहाड़ी पर जाने से डरते थे 1890 के दसक में गोविन्द गुरु ने बगत आंदोलान को मद्बूत करने के एक संगठन बनाया जिसमें अगनी को बगवान मानकर व्यसन दूराचार को रिवाद को दूर कर विदिसी चुजों का बहिसकार करके शिक्सा सदाचार और साथगी के साथ सरल जीवन जीने के और अपरादों से दूर रहने के लिए जागरूत किया जाता था गोविन्द गुरु ने 1903 से मानगर की पहाड़ी पर दुनी लगाई हुई थी उनके मांग दसन में भिलों ने 1910 में अंग्रेजों के सामने 33 मांगे रखी जिसमें प्रमुक मांग यहां थी कि अंग्रेजों और रियासतों द्वारा कराया जाने वाली मजदूरी बहुत ज्यादा लगान और गोविन्द गुरु के अनुवियाई उपर किये जाने वाले अत्याचार बंद किये जाए अंग्रेजों और रियासतों ने यहां मांगे ठोकरा देने पर यहां संगर्स सुरू हुआ था यहां अत्याकान के एक महिने पहले हजारों भीलों ने मांगड की पहाड़ी पर कबजा कर रखा था और अंग्रेजों के खिलाब लड़ने की सोगन ली रखी थी उस वक्त यहां भीलोग एक गीद गाते थे ओ भूर्तिये नई मानू रे नई मानू अर्थात ओ गवरी चंबडी वाले हम नहीं जुकेंगे तुमारे सामने ऐसा कहा जाता है कि यहां संकर्ष की प्रसम गटना संत्रामपूर के पुलिस स्थानी में हुए हमले में एक पुलिस कर्मचारी के मौत्र के बाद हुई थी यहां गटना के बाद बास्वाडा, संत्रामपूर, कुसरगर्ड, डुंगरपूर, गुजरात और मद्यप्रदेश के विस्तारों में गोविंद गुरु के समर्थोकी की ताकत बढ़ने लगी जिससे अंग्रेज और स्थानी रियासतों को लगा कि अब इस आदूलन को कुच मिला ये अंग्रेज अपसर, मेजर एस बिली न अपने केप्टन एस टाइली समय तमाम फोजियों को गोले बारी करने का आदेश चारी कर दिया, आदेश मिलते ही खुन की प्यासे अंग्रेज फोजने अंदादूंद फाइरिंग करनी सुरू कर दी, उन्हें निशान लगा की पहाडी खुन से लथपत हो गई, अपरातफरी के माहुल में बचते भागते लोग या तो गोली के सिकाल हो रहे थे या दब कुचल कर मर रहे थे, अने को भील पहाडी से गिर कर मर गए, चीकते चिलाते इंसान गोली लगने पर खामोसी से धेर होते चले गई, यहां गो गोली बारी बंद हुई तब तक 1500 से अधिक भीलो की हत्या हो चुकी थी, तत पस्चात 900 जितने भील पहाडी खाली करने को तैयार नहीं थे जिनकी दर पकड़ की गई, गोविन गुरु के पेर में गोली लगी थी, उन्हें पकड़ कर एहमदाबाद तथा संत्रामपूर के जिल में रखकर केश चलाया गया, कोट ने उन्हें फासी की सजा सुनाई, लेकिन फिर सजा को आजीवन कारवास में तब्दिल कर दिया गया, उनकी लोग प्रियता वा अच्छे वरताव की वजह से जुलाई 1923 में उन्हें रिहा कर दिया गया, परंतु उनके समर्थकों के विश्तार में जाने पर प्रतिबंद लगा दिया, गुजरात के पंच महल जीले के लिंबडी गाउं में 30 अक्तूबर 1931 में उनका देहां थुआ, गुजरात ने उन्हें अनेक तरह से स्रधांज ले दी, पंच महल में सूरी हुई यूनिवर्सिटी का नाम गोरु गुइन दिया गया, 1913 में यहां गटना को सू वर्स पूर्ण होने पर गुजरात सरकार ने गोविन गुरु के प्रापूत्र का सन्मान किया, यहां मानगड की जगहा पर बोटेनिकल गार्डन बनाया गया है, तथा राजस्तान सरकार ने एक बहुत ही बड़ा सुन्दर और के मन बदल जाते हैं, इसलिए एक बार जीवन में उस सही भूमी की मुलाकात अवसे लेनी चाहिए, दोस्तों अगर आपको यहां आदिवासी सहाधत की वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें, और आने वाली वीडियो के लिए सस् जय आदिवासी, जय जुपार